Welcome to the episode of inverse variation. Inverse variation क्या होता है, चलिए इसे समझ लेते हैं। जतिन का आज स्कूल था, वो देर से सो के उठा। उसने देखा अरे अब तैयार होने के बाद सिर्फ 10 मिनट बाकी रह गए हैं स्कूल पहुंचने में, जबकि रोज उसे 15 मिनट लगते थे। उसकी मम्मी ने कहा बेटा कोई बात नहीं, थोड़ा तेज तेज जाना, जरा स्पीड बढ़ाना, 10 मिनट में पहुंच जाओगे। जतिन निकल तो गया, लेकिन रास्ते भर सोचता रहा कि ऐसा क्यों है कि जब स्पीड बढ़ाते हैं तो टाइम कम लगता है। वो इसलिए क्योंकि स्पीड का फॉर्मूला अगर आपको पता हो तो वो है speed is equal to distance upon time. अब देखिए टाइम कहाँ आ रहा है और स्पीड कहाँ आ रही है। स्पीड अगर न्यूमरेटर में है तो टाइम डिनोमिनेटर में है। इसका मतलब स्पीड और टाइम इनवर्सली रिलेटेड है, इनवर्स रिलेशनशिप। इनवर्स का मतलब होता है कि अगर एक क्वांटिटी बढ़ रही है तो कॉरेस्पॉन्डिंगली दूसरी क्वांटिटी कम होगी। मतलब ये ऐसे समझ सकते हैं कि अगर स्पीड का एरो हम अपवर्ड्स दें तो टाइम का एरो डाउनवर्ड्स, मतलब स्पीड बढ़ी टाइम कम, या उल्टा, अगर स्पीड कम हुई तो टाइम ज्यादा। इसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। इस एग्जाम्पल को देखिए, यहाँ पर एक हॉस्टल है सपोज, जहाँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को हम एक्स से डिनोट कर रहे हैं और number of days food provisions will last. इसका मतलब है कि जितने स्टूडेंट्स हैं अभी वहाँ प्रेजेंटली, उनके लिए खाना कितने दिन तक चल जाएगा। तो अगर मान लीजिए 100 स्टूडेंट्स हैं और यहाँ पर उनके पास 20 डेज का खाना है, अभी फूड प्रोविजंस 20 डेज के बाकी हैं। ऑल ऑफ अ सडन छुट्टियां खत्म हो जाती हैं और 25 स्टूडेंट्स और ज्वाइन कर लेते हैं, मतलब टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हो गए 125, क्योंकि 25 और नए स्टूडेंट्स आ गए। तब कितने दिन वो खाना चलेगा? पहले तो ये समझना है कि ये Inverse Variation है। क्यों है? जितने ज्यादा स्टूडेंट्स उतना कम दिन खाना चलेगा, क्योंकि खाने के आइटम्स तो फिक्स हैं, अब वो उतना कम चलेगा, तो इसका मतलब ये Inverse Variation. तो इसको निकालने के लिए हम इसको x1 कहेंगे, ये y1, x2 और ये हो गया हमारा y2। x1, y1, x2, y2 number डालने के बाद हम इसका एक Direct फॉर्मूला लगाएंगे। Direct फॉर्मूला है x1 into y1 equals x2 into y2। बस यहाँ आपने वैल्यूज रखी और आपको मिसिंग वेरिएबल यहाँ पर है y2, वो मिल जाएगा। देखिए x1 की जगह 100, y1 है 20, और इधर है x2 125 और y2 की जगह हम अभी y2 लिखेंगे। अब ये देखिए 25 से कैंसिल करें तो ये 5 टाइम्स और ये 4 टाइम्स, फिर आ गया 5 4 जार 20, that means y2 आ गया 16। इसका मतलब है 16 डेज तक फूड प्रोविजन चलेगा अगर 25 नए स्टूडेंट्स आ गए। अगर मान लीजिए यही कुछ और हमको निकालना है, सपोज हमारे को दिया गया है कि 8 डेज का खाना है, 8 डेज का खाना हमारे पास है, तो कितने स्टूडेंट्स खा सकते हैं। अब यहाँ पर हम इसका नाम दे देंगे y3। अब हमारे को निकालना है x3 की वैल्यू। तो x3 की वैल्यू निकालने के लिए हम फिर से यही फॉर्मूला यूज करेंगे, x1 y1 equals x3 y3, या आप इसको भी यूज कर सकते हैं x2 y2 equals x3 y3। Answer will remain just the same. चलिए निकालते हैं। यहाँ हम इजी बनाने के लिए इसको यूज करते हैं x1 y1 equals x3 y3। x1 और y1 की वैल्यू डाल देंगे 100 एंड 20, और यहाँ पर आपके पास x3 की वैल्यू मिसिंग है, उसको x3 रहने दीजिए, y3 की जगह आएगा 8। अब ये इसको कैंसिल कर लेते हैं, 4 टू जार 4 फाइव जार और ये 2 एंड ये 50। दैट मीन्स आपकी x3 आ गई 5 into fifty, that is 250। So इसको भर दीजिए 250। देखिए इस तरीके से हमारा ये एक सिंपल फॉर्मूला यूज करके पूरी टेबल हम भर सकते हैं। पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि कैसे हमने Direct variation का फॉर्मूला लगाया था, x1 by y1 is equal to x2 by y2। वहां डिवाइड होता था, यहाँ मल्टीप्लाई होता है, बस इतना ही डिफरेंस है, एक डिवीजन साइन और एक मल्टीप्लिकेशन साइन। मल्टीप्लिकेशन आएगा Inverse Variation में, डिवीजन आएगा Direct variation में। तो इस तरीके से अगर आपको दिया है कोई भी प्रॉब्लम तो आप इसको टेबल में कन्वर्ट करके करिए, वो बहुत आसान रहेगा। इस तरीके से नेमिंग करिए, x2 जितने भी आपके पहले वाले हैं उनको x1, x2, x3 डाल दीजिए, सेकेंड कॉलम वाले जो सेकेंड रो वाले हैं उनको y1, y2, y3 डाल दीजिए। क्वेश्चन है, 3 persons can plough a field in 4 days. If 2 persons are employed, then in how many days will they plough the field? इस क्वेश्चन में 3 आदमी 4 दिन में अगर खेत को जोत देते हैं तो 2 आदमी कितने दिन में वो काम कर पाएंगे? फिर से वही Inverse Variation, क्योंकि जितने ज्यादा आदमी होंगे उतने कम दिन लगेंगे। तो अब इस केस में फिर से हम इसका नाम दे देंगे x1, x2, y1 और y2। तो ये हो गया x1, ये x2, जो एक रो में है उनका नाम x1, x2, इधर सेकेंड रो y1, y2।
अब फॉर्मूला लगाएंगे x one y one equals x two y two. आपके पास थ्री और फोर यहाँ पर की तो वैल्यूज हैं ही हैं दोनों, और यहाँ आपकी वैल्यू एक्स टू की है टू और वाई टू की जगह आपको निकालना है। तो ये देखिए, ये टू से कैंसिल, ये आया y two is equal to six. इसका मतलब जब सिर्फ दो आदमी काम करेंगे तो उनको लगेंगे सिक्स डेज। इसी क्वेश्चन को अगर हम आगे बढ़ाएं और अगर हमने यहाँ छह लोग रख दिए तो वो कितने दिन में फील्ड को प्लो कर सकते हैं, यानी उसकी जुताई कितने दिनों में कर पाएंगे अगर यहाँ छह आदमी रख दें। तो इसको हम डाल देंगे एक्स थ्री और ये हो गया वाई थ्री। अब फिर से यही formula x one y one equals x three y three या x two y two equals x three y three. इस बार हम एक्स टू का यूज करके देख लेते हैं। X two y two equals x three into y three. Two और ये सिक्स हमारा निकल चुका था, two into six equals x three की वैल्यू है सिक्स, वाई थ्री आपको निकालना है। अब देखिए ये सिक्स और six cancel, y three comes out to be two. उल्टा हो गया, यहां पर आ गए टू। देखिए अगर आप इसको देखेंगे तो जैसे जैसे आदमी बढ़ रहे हैं, यहां पर देखिए थ्री के बाद अगर सिक्स हो रहे हैं तो नंबर ऑफ डेज कम हो रहे हैं। ये टू हो रहा है, पहले फोर डेज लग रहे थे, अब टू डेज लग रहे हैं। इसका मतलब number of men when it is increasing, एक क्वांटिटी ऊपर जा रही है तो ये वाली क्वांटिटी नीचे आ रही है। इसको कहते हैं Inverse Variation. एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अगला क्वेश्चन है 42 machines produce a given number of article in 63 days. How many machines are required to produce the same number of articles in 54 days? इस क्वेश्चन में एक सर्टेन नंबर ऑफ आइटम्स को मैन्युफैक्चर करना है, उसके लिए 42 मशीन्स जब एक साथ 63 डेज काम करती हैं तो उतने नंबर ऑफ आइटम्स बन जाते हैं। अब वही अगर मशीन्स 54 डेज काम करेंगी और उतने ही आइटम्स बनाने हैं तो कितनी ज़्यादा मशीन्स हमें चाहिए, यानी कितनी नंबर ऑफ मशीन्स चाहिए जो सेम नंबर ऑफ आर्टिकल्स को 54 डेज में बनाए। तो फिर से यही इन्वर्स हुआ, क्योंकि अगर यहाँ नंबर ऑफ डेज कम हो रहे हैं तो मशीन्स बढ़ेंगी, ज़्यादा मशीनें चाहिए तभी हम कम दिनों में काम कर सकते हैं। तो ये भी Inverse Variation का केस है। यहाँ भी वही फॉर्मूला लगेगा, x one y one equals x two y two. इधर हमारे पास वैल्यूज हैं 42 into sixty three equals x two into fifty four.
अब देखिए ये दोनों डिवाइड कर सकते हैं हम नाइन से, nine six are fifty four, nine seven are sixty three. So nine six and one is seven, six seven are forty two. So that means ये कैंसिल हुआ, आपके पास एक्स टू आया seven into seven that is forty nine. तो आपकी एक्स टू की वैल्यू आ गई फोर्टी नाइन। ये देखिए जैसा कि हमने देखा नंबर ऑफ डेज कम हो रहे हैं तो यहाँ पर नंबर ऑफ मशीन्स की रिक्वायरमेंट बढ़ रही है। तो यही होता है inverse variation. So that's all for today. Hope you like the session. आगे आने वाले एपिसोड्स में आपको और भी बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिलेंगे मैथ्स के, class 8, 9, 10 and for competitive exams. So stay tuned to Ideainfini.